हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं महादेव मंदिर के समीप वारदात को अंजाम देने के लिए घूम रहा था आरोपी शिपकंच के छावनी शेतर में दो दन पूर्व मंदिर जा रही एक वृद्दा के गले से सोने की चेन खीचने का और सफल प्रयास करने वाले चेन स्नाचर को पुलिस ने आज सुभा के समय दबोच लिया बता रहे कि दो दन पूर्व शावनी शेतर में सुभा के समय मनदिर जा रही एक वृद्दा के गले से सोने की चेन खीचने का एक बाइक सवार ने और सफल प्रयास किया था दख्का लगने की वज़ा से वृद्धा के गिर जाने की वज़ा से चेंसनाचर अपने मनसूबे में कामयाब नहीं हो सका और लोगों के इखटा होने के डर से अपनी बाइक लेकर मौके से फरार हो गया आसपास में लगे CCTV कैमरों में दिखाए दी चेंसनाचर की तस्वीर के आधार पर पुलिस ने उसकी तालाश शुरू की थी ठाने में विशेश शाका की कॉंस्टिबल चंदर सिंग इस कारे में मुस्तैदी से लगे हुए थे आध सुबा के समय कॉंस्टिबल चंदर सिंग को आरोपी से मिलते जुलते हुलिये का व्यक्ति अपनी पलसर मोटर साइकल पर केरलेश पर महादेव मंदिर के समीव दिखाए दिया संबवण ये मंदिर के आसपास अपने शिकार की तलाश कर रहा था इस दोरान शक होने पर वो सुमेडपूर की तरफ रवाना हो गया जिस पर चंदर सिंग ने लगातार उसका पीछा किया तथा सुमेडपूर पुलिस को सूचना देकर उनके सयोग से रास्ते में ही घेरा बंदी कर उसे दबोच लिया सियाई बुद्धाराम चौधरी ने बताया कि पुलिस आरोपी से पूचताच कर रही है पूचताच के बाद ही आरोपी के बारे में पूरी जानकारी का खुलासा हो सकेगा फिल वक्त यही जानकारी मिली है कि वो मुंबई शेतर से यहां आया है जागरुक टेवी के शिवगन से मनोहर मीना के रिपोर्ट